सांसारिक भावनाओं में बहुत ज्यादा नहीं उलझना चाहिए। संसार का जो जैसा है वो वैसा चलने दो, मगर मन को ज्यादातर परमात्मा में लगा करके रखो। आप जैसा सोचते हैं वैसा ही आपका पूरा परिवार चलेगा, यह संभव नहीं है। जैसा आप सोचते हैं आपकी सोच के अनुरूप आपका पति चलेगा, संभव नहीं है। जैसा आप सोचते हैं कि आपके अनुरूप आपकी पत्नी चलेगी, संभव नहीं है। जब शिव की पत्नी नहीं चली तो हमारी नहीं चल रही है, इसमें कौन सी बड़ी बात है, यह सोच लेना चाहिए। इसीलिए जो है श्री राम कथा हर समस्याओं की, हर व्यथा की कथा है, व्यथा को मिटाने की कथा है। इसलिए हम जो है नहीं चल रहा उसका अपना भाग्य होगा, मगर हमें हर समय पर एक मैं बहुत बड़ा सूत्र देता हूं जीवन की समस्याओं का, घर की समस्याओं का को सुलझाने का, कि मौन रहा करें ज्यादा। मौन सबसे बड़ा जो है सूत्र है शांति का जीवन में। एक बहन जी हमारे पास आई और आकर के बोले, गुरुजी कुछ ऐसा करिए ना, इनसे बिल्कुल नहीं पटती है, ऐसा कहते हैं वैसा करते हैं, बड़ा लड़ते हैं, बड़ा झगड़ते हैं, कुछ कुछ जो है करिए ना, कुछ ऐसा कुछ बताइए क्या करें हम, कोई ताबीज अबीज दीजिए, कुछ ऐसा जो है वो करिए शांति हो जाए घर में, कोई अनुष्ठान करवा दीजिए। <coughs> तो हम बोले हाँ ठीक है ठीक है, तुम ऐसा करना गुरुवार को आना, गुरुवार के दिन गुरु जी का भी हमारे पास में पावर रहता है, हम उस दिन आपको एक ताबीज बना करके देंगे, उस ताबीज से आपके जीवन में खुशियां आ जाएंगी। वो गुरुवार को आई, हमें पता था उसके घर के बारे में और उसके स्वभाव के बारे में भी पता था। तो हमने गुरुवार के दिन ताबीज उसको दी, तो बोले इसको कहाँ पहनूं कहाँ बांधूं। मैं बोला ऐसा नहीं है, इसको बांधने की जरूरत नहीं है, जैसे पति घर आए तो मुंह में इसको दबा लिया करो, मुंह में दबा लिया, और जो है मुझसे अगले हफ्ते आकर के बताना कि कितना इस ताबीज का फर्क पड़ा तुम्हारे जीवन में। वो गई प्रणाम करके और जो है वही किया। शाम को ड्यूटी से जैसे उसके पति आए तो जो है तो जैसे आए तुरंत उसने वो दबा ली। अब हूँ हाँ करती, कुछ पूछते हूँ हाँ हूँ हाँ, अब कुछ बोले भी तो कुछ बोलने ही नहीं। और ऐसा हुआ तो उसी दिन से जीवन घर में शांति आना प्रारंभ हो गई। 7 दिन में तो महाराज महाशांति जो है घर में आ गई। आकर के चरणों में गिर गई, बोले गुरुदेव इतनी सुंदर आपने ताबीज दी है कि अब तो शांति ही शांति है। मैं बोले बस जो है अब कोई अशांति नहीं होगी, बस तुम यही किया करना घर में। और धीरे धीरे फिर स्वभाव बन गया उसको चुप रहने का, शांति हो गई। भाई एक अगर कुछ आपसे अगर जोश में आकर के कुछ बोलता है, क्रोध में आता है, अगर आप भी क्रोध का जवाब दे देंगी तो क्रोध को बल मिल जाएगा। ध्यान रखना, क्रोध की ताकत क्या है? शब्द है। अगर हमें क्रोध आया और आपने शब्द रूपी बल दिया तो उस क्रोध को और बल मिलेगा, और उस क्रोध से जाने और क्या क्या हो जाए। इसीलिए देखते मार काट हो जाती है, क्योंकि उस क्रोध को बल देने वाला कौन था? उस सामने वाला ही था, है? तो घर में शांति अगर चाहिए तो ज्यादातर मौन रहिए, बहुत बोलने का प्रयास मत करिए।